Maharashtra में एक नए राजनीतिक युग की शुरुआत हो चुकी है। जो ठाकरे परिवार अभी तक पर्दे के पीछे से सत्ता चलाता था, अब वो फ्रंट फुट पर आ गया है। एक महीने से चल रहे राजनीतिक घटनाक्रम के खत्म होने पर अब उद्धव ठाकरे का सी एम बनना तय हो चुका है। आपको बता दें कि Maharashtra विधानसभा का आज विशेष सत्र बुलाया गया था। इस दौरान नवनिर्वाचित विधायकों को शपथ दिलाई जा रही है। शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लेने के लिए शिवसेना, एन सी पी और Congress के विधायक विधानसभा पहुंचने लगे हैं। शरद पवार की बेटी और एन सी पी नेता सुप्रिया सुले विधानसभा गेट पर खड़ी होकर विधायकों का स्वागत कर रही है। उन्होंने आदित्य ठाकरे का गले लगाकर स्वागत किया और बधाई भी दी। इसी दौरान एक ऐसी चौंकाने वाली तस्वीर भी सामने आई जिसे देखकर सब हैरान रह गए। जब Ajit Pawar विधानसभा पहुंचे, सुप्रिया सुले ने Ajit Pawar का भी गले लगाकर स्वागत किया और कहा, बधाई दादा। इसके साथ ही एक और तस्वीर नजर आई जिसमें पूर्व सी एम Devendra Fadnavis भी विधानसभा पहुंच रहे थे, तो सुप्रिया सुले ने उनका भी स्वागत किया। पूर्व सी एम Devendra Fadnavis ने विधायक पद की शपथ ले ली है और अब सभी विधायकों के शपथ लेने का सिलसिला शुरू हो गया है। फडणवीस के बाद छगन भुजबल, Ajit Pawar, जयंत पाटिल, बाला साहेब थोराट समेत अन्य विधायकों ने शपथ ली। इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि सी एम पद की शपथ उद्धव ठाकरे अट्ठाईस नवंबर को शिवाजी पार्क में लेंगे। इससे पहले उद्धव ठाकरे एक दिसंबर को शाम पाँच बजे ऐतिहासिक शिवाजी पार्क में शपथ ग्रहण करने वाले थे, लेकिन इसे भी टाल दिया गया। अब अट्ठाईस नवंबर को शपथ ग्रहण का दिन तय हुआ है और अट्ठाईस नवंबर वो तारीख होगी जब वो Maharashtra के मुखिया बनेंगे। इस शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए BJP अध्यक्ष और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को भी न्योता भेजा जाएगा। ऐसे में सबकी नजरें होंगी कल के शपथ ग्रहण समारोह पर, जिसमें ठाकरे परिवार का कोई सदस्य पहली बार Maharashtra की सत्ता संभालेगा। इस खबर पर आप भी अपनी राय रखिए, साथ ही आपके अपने चैनल Headlines India को सब्सक्राइब कीजिए।